नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Study With Team Banaras में। आइए देखते हैं 18 June 2018 के बचे हुए 17 प्रश्नों को। चलिए आइए तो स्टार्ट करते हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हमने 20 प्रश्नों को डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है दोस्तों, ज़रूर से देख लें। चलिए आइए देखते हैं पहले प्रश्न को। पहला प्रश्न है कि दूध का धुला होना मुहावरे का अर्थ है, इसका अर्थ क्या होगा? निर्दोष होना, दोषी होना, पाप करना या फिर चोरी करना। तो जैसे ही हम इसे पढ़ते हैं दूध का धुला होना, इससे स्पष्ट इसका आंसर मिल जा रहा है कि कोई व्यक्ति अगर दूध का धुला हुआ है तो इसका मतलब क्या है, वह साफ सुथरा होगा यानी कि निर्दोष होगा। ठीक है, तो इसका अर्थ क्या होगा दोस्तों, निर्दोष होना होगा। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है जिसकी लाठी उसकी भैंस, लोकोक्ति का सही अर्थ है। ठीक है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा यहाँ पर? शक्तिशाली आदमी मूर्ख होता है, शक्ति संपन्न आदमी अपना काम बना लेता है, या बुद्धि संपन्न आदमी अपना काम बना लेता है, या बुद्धि संपन्न आदमी चालाक होता है। तो सबसे पहले समझते हैं कि लोकोक्ति कहते किसे हैं। लोगों के द्वारा कही गई उक्ति को ही लोकोक्ति कहते हैं, यानी कि ऐसी उक्तियाँ या ऐसी सूक्तियाँ जो लोगों के बीच काफ़ी प्रसिद्ध होती हैं। ठीक है, आम बोलचाल की भाषा में लोग हमेशा उसका प्रयोग करते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं, लोकोक्ति कहते हैं। तो गांव घरों में आपने यह काफ़ी बार सुना होगा कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, अर्थात जो व्यक्ति ताकतवर होता है, ठीक है, वह अपना क्या करता है, काम बना लेता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि शक्ति संपन्न आदमी अपना काम बना लेता है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है वीर रस का स्थायी भाव है। वीर रस का स्थायी भाव क्या होगा? क्रोध, भय, विस्मय या फिर उत्साह। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें क्रोध की तो क्रोध रौद्र रस का स्थायी भाव होता है। किसका होता है दोस्तों? तो यह रौद्र रस का स्थायी भाव होता है। अगर भय की बात करें तो भय आपका भयानक रस का स्थायी भाव होता है। किसका होता है? यह भयानक रस का स्थायी भाव। अगर विस्मय की बात करें तो यह अद्भुत रस का स्थायी भाव होता है। किसका होता है दोस्तों? अद्भुत रस का। ठीक है, इस प्रकार से हम लोग एलिमिनेशन मेथड यानी कि ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी सही आंसर का पता लगा सकते हैं। ठीक है, तो वीर रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा आपका उत्साह हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न। दोहा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? ग्यारह, बारह, तेरह या फिर चौदह। तो दोहा क्या होता है? यह एक अर्ध सममात्रिक छंद होता है। क्या होता है? अर्ध सममात्रिक छंद होता है। दोहा के प्रथम चरण में कितनी मात्रा होती है दोस्तों? तो वह होता है तेरह मात्रा। ठीक है, कितना होता है? तेरह मात्रा होता है। दोहा का ही उल्टा होता है सोरठा। क्या होता है? सोरठा।
सोरठा से भी कई बार प्रश्न पूछा गया है, तो याद रखिएगा आप लोग। अगर पूछा जाए कि सोरठा के प्रथम चरण में कितने मात्राएं होती हैं तो वह होती हैं ग्यारह, ठीक है, याद रखिएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से कौन सा शब्दालंकार है? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा या फिर यमक। तो समझते हैं कि शब्दालंकार किसे कहते हैं। तो जिस भी काव्य की शोभा शब्दों से बढ़ाई जाती है वहाँ पर शब्दालंकार होता है, ठीक है। और जिस काव्य की शोभा अर्थों से बढ़ाई जाती है वहाँ पर अर्थालंकार होता है। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, कौन किसमें शब्दालंकार है, तो इसका सही जवाब होगा यमक, ठीक है दोस्तों। यमक में क्या है आपका शब्दालंकार है, जबकि उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा इन तीनों में ही अर्थालंकार है। कौन सा है आपका अर्थालंकार है, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। निम्न में से तालव्य ध्वनि है, ट, प, स या फिर क, कौन सा है? तालव्य ध्वनि किसे कहते हैं? वे ध्वनि जिन्हें बोलने के लिए हम अपने तालु का प्रयोग करते हैं उसे तालव्य ध्वनि कहते हैं। इसके अंतर्गत आपका स आ जाता है। कौन सा आ जाता है? स आ जाता है। अगर ट की बात करें तो ट आपका मूर्धा से बोला जाता है, इसलिए इसे मूर्धन्य ध्वनि कहा जाता है। प, प को बोलने के लिए हम होठ का प्रयोग करते हैं, इसलिए इसे ओष्ठ ध्वनि कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? इसे ओष्ठ ध्वनि कहा जाता है, ठीक है। ऐसे ही क आपका कंठ के प्रयोग द्वारा बोला जाता है, इसलिए कंठ ध्वनि से कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे कंठ ध्वनि कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। आइए अगला देखते हैं। निम्न में से कौन सा वर्ण अघोष है? क, ग, घ, ज, ठीक है। अगर हम अघोष और सघोष की बात करें किसे कहा जाता है, तो घोषत्व के दो प्रकार होता है, एक अघोष वर्ण होता है और एक सघोष वर्ण होता है। अघोष के अंतर्गत आपके पहला और दूसरा वर्ण आता है, ठीक है। किसी भी वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण क्या होता है? अघोष होता है। और किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण क्या होता है? सघोष होता है, ठीक है दोस्तों। तो पहला दूसरा में कौन सा आ जाएगा? पहला आपका होता है क, जबकि ग कैसा होता है? यह तीसरा वर्ड होता है। घ आपका चौथा वर्ड होता है, ज आपका तीसरा वर्ड होता है, ठीक है। यानी कि ये तीनों ही क्या है? सघोष है, और क क्या है आपका? अघोष वर्ड है, ठीक। चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? उपहार, ग्रंथ, मस्तक या फिर रचना, ठीक है। तो जिस शब्द से क्या होता है, स्त्री शब्द का बोध होता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं हम लोग? स्त्रीलिंग कहते हैं। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, तो वह है आपका रचना। कौन सा है दोस्तों? रचना आपका क्या है? एक स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक। आइए अगला देखते हैं प्रश्न।
अगले प्रश्न में आपको गद्यांश को पढ़ना है और पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर के विकल्प आपको चुनने हैं। तो जिस जब भी आपके सामने इस टाइप का प्रश्न आए दोस्तों, तो सबसे पहले आप यह काम करेंगे कि आप पहले प्रश्नों को एक बार पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद आप गद्यांश को पढ़िए। तो इससे आपको प्रश्नों का उत्तर खोजने में सरलता हो जाएगा और बहुत ही ईजिली आप उसे हल कर पाएंगे। ठीक है, चलिए आइए तो हम लोग भी वही मेथड अपनाते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, प्रश्नों को पढ़ लेते हैं। जैसे पहला प्रश्न है आपका कि खेलों में निर्धन राष्ट्र भी हमसे आगे निकल गए क्योंकि वहाँ है। ठीक है, तो जब हम लोग गद्यांश पढ़ेंगे तब इसका आंसर मिल जाएगा। बस मन में आप एक बार प्रश्नों को पढ़कर उसे मन में रखे रहिए। दूसरा प्रश्न है कि गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक हो सकता है, तो जब गद्यांश पढ़ेंगे तभी उसका शीर्षक भी निकल जाएगा। नेक्स्ट है खेलों के गिरते स्तर का कारण नहीं है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है कि खेलों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, किसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। फिर लास्ट है कि गद्यांश के अनुसार राष्ट्र की उपलब्धियों में नहीं है, क्या नहीं है, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल या कृषि। चलिए आइए अब तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, गद्यांश को पढ़ लेते हैं। तो यहाँ से आपका गद्यांश स्टार्ट होता है। तो गद्यांश को पढ़ते हैं दोस्तों कि भारत में स्वाधीनता प्राप्त करने के बाद अनेक क्षेत्रों में महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त की हैं। किसने? भारत ने। जब हम स्वतंत्र हुए तो उस समय हमारी स्थिति अच्छी न थी। सरकारी प्रयासों से काफ़ी सुधार हुआ, परंतु अभी भी एक क्षेत्र ऐसा है जिसमें हम कुछ विशेष नहीं कर पाए हैं, वह क्षेत्र है खेलों का। तो किस क्षेत्र में है हम अभी भी बहुत विशेष नहीं कर पाए हैं, वह है खेल का क्षेत्र। ठीक है, इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है कि वर्षों से हम ओलंपिक में कोई स्वर्ण पदक नहीं जीत पाए। दुनिया के छोटे-छोटे अविकसित निर्धन राष्ट्रों के प्रतिभागी भी खेल कूद के क्षेत्र में हमसे आगे निकल गए हैं। तो यह जो पैराग्राफ है यह काफ़ी पुराना है। ठीक है दोस्तों, अगर हम वर्तमान की बात करें तो अब हमारा देश खेल के क्षेत्र में काफ़ी आगे बढ़ रहा है, ओलंपिक से काफ़ी स्वर्ण पदक भी जीत कर ला रहा है। ठीक है, तो किंतु हमें जो गद्यांश दिया गया है उसी के बेस पे हमें उत्तर देना है। तो आप गद्यांश में जैसा लिखा गया है उसी के आधार पर उत्तर दीजिएगा। ठीक है, फिर है कि कभी हॉकी का विशेष चैंपियन रहने वाला भारत आज इस खेल में अपनी प्रतिष्ठा खो चुका है। खेलों में गिरते स्तर के लिए कौन जिम्मेदार है?
एक ओर सरकार की उदासीन दोषपूर्ण सरकारी नीतियां हैं तो दूसरी ओर विभिन्न खेल संघों की गुटबाजी, खिलाड़ियों के लिए सुविधाओं एवं प्रशिक्षण का सर्वथा अभाव या कुछ और प्रतियोगियों में भाग लेकर खाली हाथ लौटने पर सभी एक दूसरे को दोषी बताते हैं। कारण चाहे जो भी हो, इतना तय है कि खेलकूद को राष्ट्रीय सम्मान का पर्याय नहीं मानते। अभाव प्रतियोगिताओं का नहीं, अभाव है तो लगन का, प्रोत्साहन का, संकल्प का और मुंह तोड़ जवाब देने वाले जीवट का। चलिए आइए अब देखते हैं प्रश्नों को। खेलों में निर्धन राष्ट्र भी हमसे आगे निकल गए क्योंकि वहाँ है क्या है, आपसी गुटबंदी है, खिलाड़ियों की उपेक्षा है, दोषपूर्ण नीतियाँ या फिर खेलों को राष्ट्र का सम्मान प्राप्त है। तो यह तीनों ही आपके निगेटिव हैं, ठीक है। आपसी गुटबंदी से कोई भी देश खेल में आगे नहीं निकल सकता, न ही खिलाड़ियों की उपेक्षा करने से, यानी कि उन्हें क्या करे, सम-, अपमानित करके, या फिर दोषपूर्ण नीतियाँ, यानी कि ऐसी नीतियाँ बनाए जिसमें दोष ही दोष हो, तो वह कहाँ से आगे बढ़ पाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, खेलों को राष्ट्र सम्मान। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है आपका गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक हो सकता है स्वतंत्रता प्राप्ति, खेलों का गिरता स्तर, ओलंपिक पदक या राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं। तो आपने पढ़ा, आपको क्या समझ में आया? यहाँ पर स्वतंत्रता प्राप्ति की तो बात नहीं की गई है, न ही केवल ओलंपिक पदक लाने की बात की गई है और न ही राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के बारे में बात की गई है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो फोकस किया गया है वह किस पर, खेलों के गिरते स्तर के बारे में बात किया गया है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है खेलों के गिरते स्तर का कारण नहीं है दोषपूर्ण नीतियाँ, संघों की गुटबाजी, सुविधाओं का अभाव या खेलों के लिए राष्ट्रीय सम्मान। तो कौन सा कारण नहीं है? तो दोषपूर्ण नीतियाँ तो कारण है, संघों की गुटबाजी भी कारण है, सुविधाओं का अभाव भी कारण है, किंतु खेलों के लिए राष्ट्रीय सम्मान यह कारण नहीं है। ठीक है, यह बल्कि खेलों को क्या करेगा, बढ़ावा देने का कार्य करेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खेलों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, किस चीज़ का नकारात्मक प्रभाव पड़ता है? खिलाड़ियों को सुविधा देने से, अभ्यास करने से, आपसी गुटबंदी होने से या खिलाड़ियों को सम्मान देने से। तो इसका सही जवाब क्या होगा, आपसी गुटबंदी से। जब आपसी गुटबंदी ही चलेगी तो खेल कहाँ से हो पाएगा। ठीक है, तो इसका सबसे ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा आपसी गुटबंदी। फिर नेक्स्ट है आपका गद्यांश के अनुसार राष्ट्र की उपलब्धियों में नहीं है, क्या नहीं है, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल या कृषि। तो अभी हमने पूरा पैराग्राफ इसी पे पढ़ा, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, खेल। ठीक है दोस्तों, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कामायनी की रचनाकार हैं, तो यह आप लोग हाई स्कूल से पढ़ते आ रहे हैं, बहुत ही चर्चित प्रश्न है। कामायनी के रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर महादेवी वर्मा। तो इसका सही जवाब है जयशंकर प्रसाद, बड़े ही फेमस कवि हैं। ठीक है दोस्तों, अगर सुमित्रा नंदन पंत जी की बात करें तो इनका एक प्रसिद्ध रचना है गुंजन। ठीक है, महादेवी वर्मा जी की बात करें तो इन्हें आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है। इनकी प्रसिद्ध एक रचना है यमा। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, गोदान किसका उपन्यास है? इसका नाम पढ़ते ही आपको याद आ गया होगा कि यह किसका उपन्यास है। बड़े ही फेमस उपन्यासकार हैं, प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं प्रेमचंद्र जी। इनका पूरा नाम है मुंशी प्रेमचंद्र। गोदान इन्हीं का है, गबन इन्हीं का है, निर्मला इन्हीं का उपन्यास है। ठीक है दोस्तों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। बीजक किसकी रचनाओं का संग्रह है? ठीक है, बीजक क्या है? रचनाओं का संग्रह है। वह केवल एक रचना नहीं है बल्कि साखी, शब्द, रामायणी, इन तीन रचनाओं को मिलकर क्या है? बीजक बना हुआ है। ठीक है, तो यह किसकी रचना है? कबीर जी की, जायसी की, सूरदास या फिर तुलसीदास जी की। तो इसका सही जवाब है कबीर। ठीक है, यह किसकी रचना है? कबीर जी की रचना है। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है दोस्तों, अंधेर नगरी नाटक के रचयिता हैं। अंधेर नगरी नाटक रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद, मोहन राकेश, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर भीष्म साहनी। तो इसका सही जवाब है भारतेंदु हरिश्चंद्र। ठीक है दोस्तों, तो आज आपका 2018 का प्रथम पाली का पेपर क्या हुआ, यहाँ पर समाप्त हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग 18 जून को हुई सेकेंड पाली में हुए पेपर को डिस्कस करेंगे, 2018 के पेपर को। ठीक है, तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों।